नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं गौनिका अरोड़ा। दोपहर के तीन बज गए हैं, वक्त हो गया है राजधर्म का। राजधर्म में आज बात हो गई मुंबई में हुए एक ऐसे हत्याकांड की जिसने पूरे देश में सनसनी मचा दी है। जी हां, मैं बात कर रही हूं बाबा सिद्दीकी के मर्डर की। वो बाबा सिद्दीकी जो सलमान खान के बेहद करीबी दोस्त थे, शाहरुख खान, संजय दत्त समेत बॉलीवुड के ज्यादातर सितारों की आंखों के उतारा थे, जिनकी इफ्तार पार्टी में फिल्मी सितारों का मेला लगा रहता था, जिनके बेटे कांग्रेस के विधायक हैं। वो खुद तीन बार विधायक और महाराष्ट्र सरकार में मंत्री रह चुके हैं। लेकिन कल रात तीन बदमाशों ने बाबा सिद्दीकी को उनके बेटे के ऑफिस के बाहर गोलियों से भून दिया। बाबा सिद्दीकी के मर्डर का ऑर्डर किसने दिया? क्या इस हत्याकांड के पीछे गैंगस्टर Lawrence Bishnoi का हाथ है? क्या लॉरेंस ने जेल में बैठे-बैठे सलमान के दोस्त को मारने का ऑर्डर दिया? बाबा सिद्दीकी को मारने की प्लानिंग कब और कैसे बनी? वारदात को कैसे अंजाम दिया गया? राजधर्म में मैं आपको इस हाई प्रोफाइल मर्डर केस की एक-एक डिटेल बताऊंगी। Lawrence Bishnoi इस वक्त साबरमती सेंट्रल जेल के उच्च सुरक्षा वाले वार्ड में बंद है, जबकि जिन तीन शूटर्स ने वारदात को अंजाम दिया उनमें से दो यूपी और एक हरियाणा का रहने वाला है, वो भी आपको बताऊंगी। लेकिन पहले उन तीन हमलावरों की कुंडली खोलती हूं जिन्होंने इस सनसनीखेज वारदात को अंजाम दिया। वैसे तो सूत्रों के हवाले से अभी ये पता चला है कि इस हत्याकांड की प्लानिंग चार लोगों ने की थी, लेकिन वारदात को अंजाम दिया तीन लोगों ने। पहले शूटर का नाम है गुरमैल बलजीत सिंह, जो कि हरियाणा के कैथल का रहने वाला है, उम्र तेईस साल, जबकि बाकी दो शूटर्स यूपी के बहराइच के रहने वाले हैं। एक का नाम है धनराज कश्यप और दूसरे का नाम है शिव कुमार। बताया यह जा रहा है कि दोनों की उम्र उन्नीस साल के आसपास है। सूत्रों के मुताबिक ये तीनों लड़के अंडरवर्ल्ड की दुनिया में अपना नाम बनाना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने बाबा सिद्दीकी का मर्डर किया और इनका इस्तेमाल किया। कुख्यात गैंगस्टर Lawrence Bishnoi ने, जो कि बाबा सिद्दीकी के सुपरस्टार दोस्त सलमान खान के पीछे कई दिनों से पड़ा है। अब मर्डर की पूरी प्लानिंग कैसे हुई, उसकी शुरुआत कहां से हुई, वो समझिए। लॉरेंस इस वक्त गुजरात के साबरमती जेल में कैद है। उसके गैंग के गुर्गे पंजाब के अलग-अलग जेलों में बंद है। सूत्रों के मुताबिक बाबा की हत्या करने वाले तीनों लड़के कुछ समय पहले पंजाब की एक जेल में बंद थे। यहीं पर तीनों की पहले आपस में मुलाकात हुई। उसके बाद जेल में ही इनका संपर्क लॉरेंस गैंग के सदस्य से हुआ। सूत्रों के मुताबिक लॉरेंस गैंग से जुड़े होने का दावा इन शूटर्स ने खुद पुलिस की पूछताछ में किया। हालांकि पुलिस इनके बयानों को वेरीफाई कर रही है, लेकिन अभी तक की पड़ताल में जो बात सामने आई है वो ये है कि वारदात को अंजाम देने से पहले तीनों शूटर्स को लॉरेंस गैंग की तरफ से पचास-पचास हजार रुपए एडवांस पेमेंट की गई थी। तीनों दो सितंबर से मुंबई के कुर्ला में डेरा डाले हुए थे। हमलावर मुंबई के कुर्ला में एक रूम में किराए पर रह रहे थे, जिसका हर महीने चौदह हजार रुपए किराया दिया जा रहा था। शूटर्स कई दिनों से बाबा पर हमले की ताक में बैठे थे। पूछताछ में यह भी पता चला है कि हमलावरों ने मर्डर से पहले करीब एक महीने तक बाबा सिद्दीकी के घर और दफ्तर दोनों जगह की रेकी की थी।
और फिर कल यानी कि 12 अक्टूबर को उन्होंने इस खौफनाक वारदात को अंजाम दिया। बाबा सिद्दीकी की सरेआम गोली मारकर हत्या कर दी गई। महाराष्ट्र में चुनाव होने वाले हैं और इसी सिलसिले में बाबा सिद्दीकी कल शाम करीब साढ़े छह बजे अपने विधायक बेटे जिशान सिद्दीकी के बांद्रा ईस्ट वाले ऑफिस पहुंचे थे। बाबा सिद्दीकी अपने और जिशान के समर्थकों से मुलाकात करने पहुंचे थे। करीब ढाई घंटे तक जिशान के ऑफिस में मीटिंग चली और इसी बीच सात बजे के आसपास तीनों शूटर्स भी वहां पर जिशान सिद्दीकी के ऑफिस के बाहर पहुंच गए। तीनों शूटर्स टैक्सी करके बांद्रा ईस्ट पहुंचे थे। ऑफिस के ठीक पास में जहां बाबा सिद्दीकी की गाड़ी खड़ी थी, तीनों वहीं जाकर खड़े हो गए। और इसके बाद जैसे ही बाबा सिद्दीकी रात करीब सवा नौ बजे ऑफिस से बाहर निकले, उन्होंने बेहद गरीब से करीब से उन पर छह से सात राउंड फायरिंग कर दी। पुलिस के मुताबिक शूटर्स के पास 9 एमएम की पिस्तौल थी। दो गोली बाबा के सीने पर लगी, एक पेट को चीरती हुई निकल गई। आनन फानन में बाबा सिद्दीकी को पास के ही लीलावती अस्पताल में ले जाया गया, लेकिन रात साढ़े ग्यारह बजे के करीब डॉक्टर्स ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। तो ये पूरी टाइमलाइन है जो हमने आपको इस पूरे दुर्घटना की बताई है, जो कि फिलहाल पुलिस के सूत्रों से जानकारी करके हासिल हो रही है।
शनिवार देर शाम ncp नेता बाबा सिद्दीकी की हत्या कर दी गई। बांद्रा ईस्ट का ये वो इलाका है जहां पर बाबा सिद्दीकी के बेटे जिशान सिद्दीकी का दफ्तर है। इसी दफ्तर में बाबा सिद्दीकी शनिवार शाम साढ़े छह बजे के करीब में यहां पर पहुंचे थे और यहां पर अपने समर्थकों से मिल रहे थे, जिशान के समर्थकों से मिल रहे थे। चुनाव नजदीक है, यही वजह है कि दोनों बाप बेटे बांद्रा ईस्ट कॉन्स्टिट्यूंसी के उनके कार्यकर्ताओं से लगातार मीटिंग्स कर रहे थे और इसी दफ्तर में वो मीटिंग चल रही थी। तकरीबन दो से ढाई घंटे ये मीटिंग चली। उसके बाद सलाह मशविरा करके बाबा सिद्दीकी इस सड़क से निकले। अब ये सड़क आपको इस वक्त खाली दिखाई दे रही होगी, लेकिन ये सड़क काफी व्यस्त रहती है आम दिनों में। बांद्रा ईस्ट का इलाका है और यहाँ दोनों तरफ ठेले रहते हैं, दोनों तरफ गाड़ियां लगी रहती हैं, तो ये इलाका काफी सकरा रहता है। दशहरे का दिन था, शनिवार को दशहरे का दिन था, यही वजह है कि भीड़ बहुत ज्यादा थी यहाँ पर। यहाँ पे कई जगह पर दशहरे का सेलिब्रेशन था और जब बाबा सिद्दीकी निकले यहाँ से तब यहाँ पर आतिशबाजी भी हो रही थी, पटाखे फूट रहे थे यहाँ पे और भीड़ काफी ज्यादा थी। और बाबा सिद्दीकी की गाड़ी मैं आपको दिखाऊं कि महिंद्रा एक्सयूवी 700 गाड़ी जो है वो उस जगह पे लगी थी जहां इस वक्त पुलिस ने जिस जगह को बैरिकेड किया है, इस जगह पर बाबा सिद्दीकी की गाड़ी लगी हुई थी और यहां पर चलते हुए बाबा सिद्दीकी वहां से यहां पर पहुंचे, लेकिन शूटर्स यहां पर पहले से इंतजार कर रहे थे और बाबा सिद्दीकी जैसे ही गाड़ी में बैठने वाले थे, उन्होंने दरवाजा खोला, बैठने की कोशिश कर रहे थे, तभी शूटर्स ने उन पर फायरिंग की। छह से सात सात राउंड जो पुलिस की प्रारंभिक जानकारी, उसमें छह से सात राउंड फायरिंग की गई। दो गोलियां बाबा सिद्दीकी के सीने में लगी, एक पेट में लगी है। देखिए, इस वक्त आप वो स्पॉट देख रहे हैं जहां पर बाबा सिद्दीकी की गाड़ी खड़ी थी, जहां पर ये फायरिंग की गई थी। पुलिस ने जो निशान बनाया है उससे आपको समझ में आ जाएगा, एक दो तीन चार, चार गोलियों के निशान है, पांच और छह। दो आप वो जो टेम्पो खड़ा है उसके नीचे पुलिस को जो खाली शेल्स मिले हैं, जो उसके निशान जो है वो यहां पर बनाए गए हैं। तो यहां पर ये वाकया जो है वो यहीं पर हुआ है। तीन लोग बताया जा रहा है कि यहां पर इंतजार कर रहे थे बाबा सिद्दीकी का, और उस वक्त यहाँ पे आतिश आतिशबाजी बहुत ज्यादा हो रही थी, इसलिए बहुत ज्यादा लोगों को पता नहीं चला। लेकिन जिन लोगों को भी पता चला उन्होंने शोर मचाना शुरू किया। और बाबा सिद्दीकी के साथ एक शख्स और था, उसे भी गोली लगी, जो पुलिस सूत्र बताते हैं उसे भी गोली लगी है, उसका इलाज चल रहा है। और उसके बाद यहां से वो शूटर्स भागने लगे, लेकिन तब तक लोग यहां पर अलर्ट हो चुके थे। दशहरे का दिन था, इसलिए पुलिस बंदोबस्त जो है वो इस इलाके में लगी हुई थी। यहां आप आगे देख सकते हैं, आ, ये मैं बार बार आपको कर रहा हूँ, बांद्रा ईस्ट का इलाका है और ये सकरा इलाका है। यहाँ पे भीड़ बहुत ज्यादा होती है, शाम को भीड़ बहुत ज्यादा होती है। पुलिस बंदोबस्त था दशहरे के दिन, और जब शूटर्स यहाँ से भागने लगे तो आगे पुलिस बंदोबस्त में दो लोगों को पकड़ लिया गया। तीसरा शूटर, तीसरे शूटर की जो बात चल रही है वो फरार है यहाँ पे। और ये भी बताया जा रहा है कि शूटर्स कुछ दिन से मुंबई में थे, ये मुंबई दर्शन कर रहे थे। एक तस्वीर सामने आई है जिसमें जुहू बीच पर ये तीनों शूटर्स जो हैं वो नजर आए हैं। फिलहाल Lawrence Bishnoi गैंग का इसमें हाथ होने की बात कही जा रही है।
तो आपने उस जगह से रिपोर्ट देखी जहां पर बाबा सिद्दीकी पर फायरिंग हुई। दरअसल इस घटना के फौरन बाद पुलिस ने दो शूटर्स गुरमैल और धर्मराज को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन शिव कुमार जो कि तीसरा शूटर है वो फरार हो गया। शिव कुमार को पकड़ने के लिए मुंबई पुलिस की टीम जगह-जगह दबिश दे रही है। बताया जा रहा है कि वो यूपी के बहराइच का रहने वाला है और उसे पकड़ने के लिए पुलिस लगातार छापेमारी कर रही है। जिस जगह ये वारदात हुई वहां स्पॉट से थोड़ी ही दूर पर मां दुर्गा की प्रतिमा के विसर्जन का जुलूस निकाला जा रहा था। लोग भागने लगे, चीख चिल्लाने लगे। उस वक्त मंजर क्या था, चश्मदीद की जुबानी आपको सुनाते हैं जो दुर्गा प्रतिमा के विसर्जन के लिए जा रहा था।
देर शाम जब बाबा सिद्दीकी पर फायरिंग हुई तो छत्रपाल जी उस वक्त यहीं पे मौजूद थे, जो इलाका जहां पे फायरिंग हुई है। आप यहीं रहते हैं, क्या करते हैं?
नहीं नहीं, मैं खेरवाड़ी में रहता हूँ, यहाँ नहीं रहता हूँ। और हम लोग गाजे बाजे के साथ पर अपना दुर्गा माता को विसर्जन के लिए लेके जा रहे थे। इस मंदिर से काफ़ी पीछे थे हम लोग, और मंदिर से जब पीछे थे तो वहाँ से कुछ लोग भागते हुए आए और उन्होंने कहा कि फायरिंग चल रही है, तो सब लोग तितर बितर होने लगे, फिर सब लोग भागना शुरू कर दिए।
मतलब आप उस तरफ से आ रहे थे
उस तरफ से हम लोग आ रहे थे, फायरिंग यहाँ पे हुई थी, लोग यहाँ से भागना जी, फायरिंग इस तरफ हुई और इस तरफ फिर लोग भागना शुरू किया, तो हम लोग भी वहाँ से अपने अपने घरों को चले गए।
और फायरिंग इस तरफ से हुई। क्या जो लोग भागते हुए आ रहे थे उन्होंने क्या बताया?
उन्होंने बताया कि आगे गोलियां चल रही है, किसी ने फायरिंग कर दी है और सब लोग अपनी अपनी जान बचा के भागो।
उस वक्त क्या क्या यहाँ पे बहुत आतिशबाजी हो रही थी?
आतिशबाजी नहीं हो रही थी, पटाखे चल रहे थे लोग, क्योंकि दुर्गा माता का विसर्जन था तो लोग पटाखे चला ही रहे थे।
तो उसमें कोई फायरिंग की आवाज आपने सुनी या किसी और ने सुनी?
नहीं, फायरिंग की आवाज़ का हमें कुछ पता नहीं चला।
कुछ पता नहीं चला। फिर आप लोग घर चले गए?
हाँ, लोगों ने जब वो भीड़ जो भाग कर आई तो उसी वजह से हमने भी समझ लिया कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है, इसलिए फिर भाग गए।
अच्छा, कहाँ रहते हैं आप?
हम यहीं खेरवाड़ी में रहते हैं।
और दुर्गा माता कहाँ से लेके आ रहे थे विसर्जन के लिए?
ये इसी तरफ से हमारे यहाँ पीछे एक नंबर के रोड से यहाँ से आते हुए चले।
कितनी दूर है स्पॉट से वो जगह?
स्पोर्ट से बस यहीं पहुंची थी सामने।
यहाँ पे इस जगह पे पहुंचे थे।
कॉर्नर पे पहुंचे।
इस कॉर्नर पर छत्रपाल जी पहुंचे थे और तभी लोग भागते हुए आए। वो उस तरफ से आ रहे थे और लोग भागते हुए उस तरफ से आए, यानी कि फायरिंग वहां हुई और छत्रपाल जी को यहाँ पे लोग मिले जिन्होंने बताया कि वहां पे फायरिंग हो रही है और आवाज किसी ने नहीं सुनी जो दूर में थे। और उसके पीछे वजह यह थी कि पटाखे जो है वो चल रहे थे, पटाखे चल रहे थे, इस वजह से लोगों ने आवाज नहीं सुनी। पुलिस ने लोगों को वापस जाने बोला, जो लोग उस तरफ से भागता है वो उन्होंने वापस जाने बोला। तो बड़ी बात जो निकलकर सामने आ रही है वो यही है कि दुर्गा माता के विसर्जन के लिए यहाँ से लोग निकल रहे थे और उस दौरान जब पटाखे चल रहे थे उसी का फायदा उठा के इन हमलावरों ने बाबा सिद्दीकी पर फायरिंग की, जिसमें उनकी मौत हो गई है। कैमरा विमल सिंह के साथ राजेश कुमार, IndiaTV, मुंबई।
मर्डर के दो आरोपी धर्मराज और शिव कुमार यूपी के बहराइच के रहने वाले हैं। दोनों आरोपी एक ही गांव गंडारस से रहने वाले हैं। दोनों पुणे में स्क्रैप डीलर के यहाँ काम करते थे। बहराइच में इनका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है। सुपारी देने वाले ने इन दोनों को हरियाणा के कैथल में रहने वाले हत्या के तीसरे आरोपी गुरमैल से मिलवाया था। बहराइच का रहने वाला ही आरोपी शिवा फरार है, जिसकी पुलिस तलाश कर रही है। शिवा की मां का कहना है कि उसे पूरे मामले का आज सुबह ही पता चला।
तो हमका सब बात करत रहे तो हमका हमका का हुआ तो कहन कि मतलब यो न्यूज चलत है, थरथराए लागिन। तब फिर बाद में हम दवाई ववाई लाइन खावा।
क्या सुना आपने?
यू कहन कि मतलब हुआ फंस गए हैं तो हमका काहे में फंस गए, कहन बम्बई में, तो हमका पूनम रहा, बम्बई में कैसे पहुंच गए।
क्या सुना? कहाँ? बेटा आपका कब गया था?
होलिन के आठ दिन बाद गए हैं भैया।
क्या नाम है इसका?
शिवा।
बड़ा बेटा आपका?
बड़ा बेटा।
तो मुंबई में क्या करता था?
पूना में भंगाड़ के काम करत रहा। तो हमका नहीं जानकारी रहा भैया पहले से, जब ये सब कोई आवे जाए लाग है तब हम जान पावा। हाँ, कोई मामला में नहीं फंसा भैया।
वहीं तीसरा शूटर जो हरियाणा का रहने वाला है गुरमैल, उसका पुराना क्राइम रिकॉर्ड है। हरियाणा के कैथल का रहने वाला गुरमैल 2019 में भी हत्या के आरोप में जेल जा चुका है। गुरमैल कैथल जेल में ही गैंगस्टर लॉरेंस के गुर्गों से संपर्क में आया था और इसके बाद वो जमानत पर बाहर आया तो मुंबई चला गया। पुलिस सूत्रों के मुताबिक लॉरेंस के गुर्गों ने ही उसे मुंबई बुलाया था। उसके बाद उसके लॉरेंस गैंग में अच्छे संबंध बनते गए।
गुरमेल के बारे में क्या बताऊँ, वहाँ घर तो बेदखल करा रखा ग्यारह साल हो गए।
हम्म
हाँ ना मारा कुछ लागदा ना उसके कुछ लागदे।
हम्म।
माँ उसकी मर गई, बाप उसका मर गया, अब दादी क्या करेगी?
काम क्या करता था गुरमेल?
कुछ नहीं करे था,
अच्छा।
कुछ नहीं करे था। दूसरी साल लग गई थी जेल में तो आया था, जमानत पा कढ़ा था किसी ने, चाहे वो कड़ी मरो चाहे उन्हें कोई मारो, वो मरता मर रहा, हम उसका मर रहे।
हम्म हम्म। कितने दिन से घर से गायब था दादी ये?
वो, वो तो बाहर रहे करे था।
अच्छा।
हाँ
कभी कितने दिन में आते थे घर पर ये?
पूरा तो उसने दो, दो साल तीन होए थे आए ना।
अच्छा, तो कितनी उम्र है इसकी दादी गुरमेल की?
गुरमेल की उम्र होगी बीस बाईस, इक्कीस बाईस, बाईस तेईस साल की उम्र होगी।
अच्छा, पहले भी जेल में था ये?
पहला भी जेल में था, चार साल जेल में काट के आया।
हाँ।
फिर You case में भाई ने भाई मारा था, उसके गला था।
किस उसमें केस में अंदर गया था ये? अच्छा,
हाँ पूरी था।
ठीक है।
माना नहीं बेरा यू किसने जमानत पा कढ़ाया किसने ना कढ़ाया।
पुलिस गुरमैल सिंह से पूछताछ कर रही है। हरियाणा के कैथल में IndiaTV की टीम गुरमैल सिंह के घर पहुँची और पूरी तहकीकात की। ये पूरी रिपोर्ट देखिए।
देर शाम बाबा सिद्दीकी की हत्या का मामला सामने आया था, जहां तीन बदमाशों के नाम बिल्कुल सामने आए थे, जिसमें से एक हरियाणा के कैथल का रहने वाला था, जिसका नाम गुरमेल बताया जा रहा है। मैं उसके गांव में ही मौजूद हूं और उसके घर के सामने ही मौजूद हूं। आप देख सकते हैं किस प्रकार जो उसका घर है वो यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि, अ, किस, अ, जो घर है और उसके अंदर सिर्फ उसके परिवार की एक ही सदस्य रह चुके हैं। उस, जो उसकी दादी है, उसके माता-पिता की बात करें तो वो काफ़ी समय पहले ही, अ, गुजर चुके थे। और बात करें उसकी दादी ने भी ये पुष्टि की है कि जो गुरनेम है वो जेल में तो गया था, उसने एक मर्डर किया था, उसके बाद वो घर नहीं पहुंचा है और उसकी दादी द्वारा, अ, उसको बेदखल भी किया गया है।
बाबा सिद्दीकी का मर्डर क्यों हुआ, हत्या के पीछे क्या मोटिव है, पुलिस हर एंगल से जांच कर रही है। पुलिस अभी दोनों आरोपियों को कोर्ट में पेश कर रही है। कोर्ट से इनकी रिमांड की मांग की जाएगी। वहीं तीसरे आरोपी शिव कुमार की तलाश में दबिश दी जा रही है। मुंबई पुलिस की पंद्रह टीमें अलग-अलग राज्यों में जांच के लिए रवाना हो चुकी हैं, जिसमें उत्तर प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली और गुजरात ये राज्य शामिल हैं। गुजरात जहां की साबरमती जेल में लॉरेंस बिश्नोई बंद है, उत्तर प्रदेश और हरियाणा के शूटर्स हैं और दिल्ली में लॉरेंस गैंग एक्टिव है। यही वजह है कि इस केस में दिल्ली पुलिस की भी मदद ली जा रही है। दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल की टीम मुंबई आ सकती है। वहीं आरोपियों के बारे में जानने के लिए मुंबई पुलिस ने यूपी पुलिस से भी संपर्क किया है। और इसी पूरे मामले पर बात करने के लिए मेरे तीन सहयोगी मेरे साथ जुड़ चुके हैं। साकेत राय बाबा सिद्दीकी के घर से हमारे साथ लाइव जुड़े हैं, राजेश कुमार किला कोर्ट मुंबई से हमारे साथ लाइव जुड़े हैं, अभय पराशर क्राइम ब्रांच मुंबई से हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। सबसे पहले आ, मैं आपसे बात करना चाहूंगी साकेत, जिस तरीके से ये पूरा मामला हुआ है, अभी परिवार में जाहिर तौर पर गम का माहौल है, इस वक्त क्या वहां पर लोगों का आना जाने का सिलसिला लगा हुआ है, क्या इस वक्त वहां पर हो रहा है?
बिल्कुल, देखिए फिलहाल आपको सीधा तस्वीरों में लेकर चलते हैं। अगर आप देखें तो लगातार बाबा सिद्दीकी के चाहने वाले और खास तौर पे जो उनके पहचान के लोग हैं वो लगातार उनके घर पर पहुंच रहे हैं। आपको बता दें कि इस वक्त उद्धव ठाकरे और आदित्य ठाकरे भी थोड़ी देर पहले यहां पहुंचे थे। उसके बाद ऐसा बताया जा रहा है कि थोड़े ही समय में शरद पवार भी यहां पहुंच सकते हैं। तो लगातार राजनीतिक जगत से जुड़े हुए लोग हों या फिल्मी सितारे हों, सभी एक के बाद एक इस वक्त उनके घर पर पहुंच रहे हैं और उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं। लेकिन जिस तरह से ये घटना हुई है उसके बाद सुरक्षा को लेकर भी कई सवाल खड़े हो रहे हैं और खास तौर पर इस वक्त जिस तरह से बिश्नोई गैंग का नाम सामने आ रहा है उसके बाद चूंकि जिस तरह से इस पूरे मामले में सबसे पहले सलमान खान के ऊपर गोलीबारी होना और उसके बाद आ, उनके घर पर गोलीबारी होना और उसके बाद जिस तरह से आ, ये उनसे जुड़े हुए लोगों के ऊपर इस तरह की घटनाएं होना, तो कहीं ना कहीं एक संदेश देने की कोशिश की जा रही है। हालांकि मुंबई पुलिस फिलहाल इस मामले में जांच कर रही है, आरोपियों को कोर्ट में प्रोड्यूस कर दिया गया है, लेकिन अब देखना यह होगा कि कोर्ट से क्या कुछ निकलकर सामने आता है। इस वक्त लगातार जितने भी पहचान के लोग हैं, करीबी लोग हैं, उनमें भी कहीं ना कहीं खौफ का माहौल है और यही कारण है कि अगर आप देखें तो इस वक्त पूरे इलाके में बैरिकेडिंग कर दी गई है और यहां पर आने जाने वाले हर व्यक्ति की जांच की जा रही है।
जी
खासतौर पर अगर बाहर की तरफ आप देखें तो आपको नजर आएगा कि पुलिस की एक भारी बंदोबस्त आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि किसी को भी बिना आइडेंटिटी प्रूफ के फिलहाल अंदर की दिशा में नहीं आने दिया जा रहा है।
बिल्कुल, इस वक्त पुलिस पूरी तरह एहतियात है, लेकिन अगर पहले एहतियात रहती, उन्हें वाई सिक्योर वाई वाई सिक्योरिटी दी हुई थी, लेकिन उसके बावजूद ये घटना कैसे हो गई?
कारण यह है क्योंकि जिस तरह की ये घटना अभी हुई है।
ऐसे में लॉ एंड ऑर्डर को लेकर भी सवाल बहुत ज्यादा उठ रहे हैं राजेश। लेकिन अभी फिलहाल आरोपी क्या कोर्ट के अंदर मौजूद है, क्योंकि रविवार का दिन है, आमतौर पर कोर्ट्स खुले नहीं रहते हैं, और कितनी देर में पेश किया जाएगा और कितनी देर में ऑर्डर सामने आ सकता है?
बिल्कुल, देखिए आरोपियों को कोर्ट में पेश कर दिया गया है। मुंबई के किला कोर्ट में दोनों की पेशी हुई है, गुरमैल सिंह की और धर्मराज कश्यप दोनों की पेशी हो गई है। इस वक्त कोर्ट में जो चल रहा है वो मैं आपको बता दूं कि जो आरोपी है धर्मराज कश्यप, उसने कोर्ट में मैजिस्ट्रेट के सामने ये कहा कि उसकी उम्र सत्रह साल है, वो माइनर है। उसके वकील ने भी ये कहा कि उसको वो माइनर है। पुलिस ने कहा कि उनके पास प्रूफ है, उनके पास आधार कार्ड है इस शख्स का, ये उन्नीस साल का है और ये कोर्ट को मिसलीड करने की कोशिश कर रहा है, इन्वेस्टिगेशन को मिसलीड करने की कोशिश कर रहा है। पूरे प्रोटेक्शन में उसे दोनों आरोपियों को कोर्ट में पेश किया गया है। डीसीपी लेवल के अधिकारी क्राइम ब्रांच के वो इस वक्त मौजूद हैं और फिलहाल रिमांड लेने की प्रक्रिया कोर्ट में चल रही है। गौनिका।
तो बिल्कुल रिमांड मांगी जा रही है पुलिस की तरफ से उन दोनों आरोपियों की, लेकिन आरोपी जिस तरीके से कह रहा है कि वो इस पूरे मामले में नाबालिग, अपने आप को नाबालिग साबित करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन देखना होगा कि कोर्ट इस पूरे मामले में कितने दिन की रिमांड देता है। आप तीनों बने रहिए हमारे साथ। वहीं जिस लॉरेंस बिश्नोई को इस पूरी वारदात का मास्टरमाइंड बताया जा रहा है उसके बारे में भी आप जरा जान लीजिए। लॉरेंस की क्राइम कुंडली बहुत लंबी है, उसका क्राइम रिकॉर्ड आपको बताती हूं कि वो जुर्म की दुनिया में कितना कुख्यात है। गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई अभी जेल में बंद है। उसके क्रिमिनल चैप्टर की शुरुआत चंडीगढ़ से हुई थी। 2010-12 के बीच क्राइम के कई केसेस उसके नाम पर चढ़े। 2013 से क्राइम से जुड़े कई धंधों में उसका नाम आया।
गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई अभी जेल में है, लेकिन उसका नेटवर्क फिर भी ऑन है और सिर्फ ऑन ही नहीं बल्कि 11 राज्यों और 6 देशों में फैला हुआ है। 700 से ज्यादा उसके शूटर्स हैं, जिसमें 300 पंजाब से जुड़े हुए हैं। लॉरेंस बिश्नोई और गैंगस्टर गोल्डी बराड़ मिलकर काम करते हैं। लॉरेंस बिश्नोई अभी साबरमती सेंट्रल जेल में बंद है और गोल्डी बराड़ कनाडा से गैंग को ऑपरेट करता है। सोशल मीडिया और तमाम अलग-अलग तरीकों से नौजवानों को गैंग में रिक्रूट किया जाता है। भारत के 11 राज्य और 6 देशों तक लॉरेंस बिश्नोई गैंग का नेटवर्क 700 से ज्यादा शूटर्स में रूप में फैला हुआ है, जिसमें 300 पंजाब से जुड़े हुए हैं और लॉरेंस बिश्नोई और गोल्डी बराड़ दोनों मिलकर काम करते हैं। अलग-अलग तरीकों से, फिर चाहे वो सोशल मीडिया हो या तमाम अलग-अलग नेटवर्क्स के जरिए वो नौजवानों को अपने गैंग में रिक्रूट करता है, उनको बरगलाता है। गोल्डी बराड़ आपको बता दें कि वो अभी भी कनाडा में लॉरेंस गैंग को ऑपरेट करता है। लॉरेंस बिश्नोई इस वक्त साबरमती सेंट्रल जेल के उच्च सुरक्षा वाले वार्ड में बंद है। तो ये पूरी कुंडली लॉरेंस बिश्नोई की है। लॉरेंस बिश्नोई जिस तरीके से काम कर रहा है और जिस तरीके से जिम्मेदारी ली है, इस पूरे मामले की भी जांच की जा रही है। दरअसल उसका पूरा नेटवर्क पूरे पूरे नॉर्थ इंडिया में फैला हुआ है। पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, महाराष्ट्र, दिल्ली, राजस्थान, यहां तक कि झारखंड तक लॉरेंस के गैंग का जाल फैल चुका है। अगर विदेश की बात करें तो अमेरिका, अजरबैजान, पुर्तगाल, यूएई और रूस में भी लॉरेंस बिश्नोई गैंग का नेटवर्क बताया जाता है। एनआईए के मुताबिक पाकिस्तान में बैठा खालिस्तानी आतंकी हरविंदर सिंह रिंदा बिश्नोई गैंग के शूटर्स का इस्तेमाल करता है। पंजाब में टारगेट किलिंग और कई वारदातों को उसके शूटर्स के जरिए ही अंजाम दिलवाने का वो काम करता है। तो ये आपने देखा कि किस तरीके से लॉरेंस बिश्नोई का ये पूरा नेटवर्क काम करता है। गोल्डी बराड़ भी उसके साथ मिलकर काम करता है और क्योंकि लॉरेंस बिश्नोई ने इस पूरे घटनाक्रम की जिम्मेदारी ली है, लेकिन अभी इसकी पुष्टि नहीं हुई है। पुलिस इस पूरे मामले की हर एंगल से जांच कर रही है, लेकिन लॉरेंस बिश्नोई जिस तरीके से इतना ताकतवर हो रहा है, ऐसे में उस पर अब कई सवाल खड़े होते हैं कि आखिर इस पूरे लॉरेंस बिश्नोई के गैंग पर लगाम कैसे लगे। लॉरेंस बिश्नोई ने अब तक कई बड़े वारदातों को अंजाम दिया है। सिद्धू मूसेवाला मर्डर आपको याद होगा, वो सबसे बड़ा अटैक था जब मूसेवाला को घेर कर पूरी गाड़ी को छलनी कर दिया गया था। इतनी गोलियां चलाई गई थी कि सिद्धू मूसेवाला की ऑन द स्पॉट ही डेथ हो गई थी। अभय पराशर क्राइम ब्रांच मुंबई समाज से जुड़े हुए हैं। अभय, लॉरेंस बिश्नोई जिस तरीके से जिम्मेदारी तो ले रहा है, लेकिन अभी इस पूरे मामले में पुष्टि नहीं हुई है। क्या पुलिस को लीड्स मिली है इसके अलावा कि ये पूरा मामला, ये पूरा जो घटनाक्रम है वो लॉरेंस बिश्नोई तक लेकर जा रहा है?
देखिए, बिल्कुल सबसे बड़ी बात जो है, जो आरोपी जब शूटर्स को मौके से पकड़ा गया, जिन दोनों आरोपियों को, उन्होंने पुलिस के सामने इस बात को कहा, क्राइम ब्रांच के सामने, कि वो लॉरेंस बिश्नोई के लिए काम करते हैं और लॉरेंस बिश्नोई से काफी ज्यादा प्रभावित हैं। इसके साथ ही आज एक सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर शिबू आ, करके एक फेसबुक पोस्ट है, उसने एक पोस्ट किया जिसमें कहा कि सलमान खान और दाऊद का जो भी साथी है, हम उसको मारेंगे, हम अपनी प्रतिक्रिया देंगे, जो हमारे लोगों को मारेगा। उसमें बाबा सिद्दीकी को लेकर भी तमाम बातें इसके अंदर लिखी हुई थी। इसी पोस्ट को भी मुंबई क्राइम ब्रांच के जो ऑफिसर्स हैं उनका साफ तौर पे कहना है कि हमने इस पोस्ट को देखा है, इसकी जांच की जा रही है। साथ ही अभी कोर्ट में पेशी है और कोर्ट में पेशी के दौरान क्राइम ब्रांच जब इनकी कस्टडी लेगी, कस्टडी लेने के बाद मुंबई पुलिस जो यहाँ के कमिश्नर का ऑफिस है वहां पर एक प्रेस वार्ता करेंगे। उस प्रेस वार्ता के अंदर अब तक जो पूछताछ हुई है, जो घटनाक्रम हुआ है, ये दोनों शूटर्स क्या वाकई Lawrence Bishnoi गैंग से जुड़े हुए हैं, ये तमाम चीजें कोर्ट की प्रोसीडिंग के बाद बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी साफ की जा सकती है गौनिका। लेकिन अगर हम पूरा सीक्वेंस देखें, इनकी उम्र कम है, तकरीबन 20 से 22 साल के लड़के। दिल्ली के अंदर भी हमने तमाम इस तरह की वारदातें देखी कि आपको धमकी भरे कॉल आते हैं और फायरिंग होती है। एनआईए की जो चार्जशीट है या फिर साल 2018 में जब Lawrence Bishnoi से पूछताछ की गई थी, Lawrence Bishnoi ने साल 2018 में संपत नेहरा के जरिए रेकी करवाई थी मुंबई में सलमान खान के घर की, और वहां पर वो कामयाब नहीं हो पाए थे।
जी
सलमान खान के ऊपर फायरिंग करने का प्लान था। इस साल भी फायरिंग की गई और उसमें भी Lawrence Bishnoi गैंग का नाम निकलकर सामने आया था। तो Lawrence Bishnoi ने अपने पूछताछ में कबूलनामे में कहा है कि उसका नेक्स्ट टारगेट सलमान खान है। इन सारी चीजों को लेकर और क्योंकि शूटर्स अपने मुंह से कह रहे हैं कि वो
बिल्कुल, लेकिन सवाल ये भी उठता है कि अगर टारगेट सलमान खान है तो आखिर बाबा सिद्दीकी की हत्या क्यों की गई, उसके पीछे क्या और भी कोई मोटिव था या फिर किसी और शख्स ने ही बाबा सिद्दीकी की हत्या कराई है? पूरे मामले की जांच चल रही है। अभी आप बने रहिए हमारे साथ। वही बाबा सिद्दीकी की हत्या को लेकर एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने भी महाराष्ट्र सरकार पर निशाना साधा है। ओवैसी ने कहा कि मुंबई जो भारत की आर्थिक राजधानी है, वहां पर जंगल राज चल रहा है। बाबा सिद्दीकी के मर्डर को एआईएमआईएम प्रमुख ने शिंदे फडणवीस सरकार की नाकामी बताया है।
इससे एक बात साफ जाहिर होती है कि महाराष्ट्र और बिलखुसूस मुंबई में जो भारत का फाइनेंशियल कैपिटल है, वहाँ पर एक जंगल राज चल रहा है। और बड़े अफसोस के साथ ये बात कहना पड़ता है कि मुंबई की पुलिस जो अपने प्रोफेशनलिज्म के लिए पूरे भारत में मशहूर है, वहाँ पर इस तरह की हत्याएं हो रही हैं। तो इससे एक बात मालूम होती है कि वहाँ की शिंदे और फडणवीस की सरकार के पास कोई पॉलिटिकल will नहीं है। वो पुलिस को बंद करके रखे हैं, उनको काम करना नहीं दे रहे। और तीसरा ये है कि उनको सिर्फ इलेक्शन की फ़िक्र है। महाराष्ट्र और मुंबई में जो आम जनता है उनकी सेफ्टी का उनको ना कोई पासो लिहाज है, ना उसका कोई प्रोग्राम है उनके पास। और एक तीन मरतबा के मिले और जो ख़ुद उनकी पार्टी के अलायंस में है, आप उसकी हत्या कर दी जाती है, जिसम में तीन-तीन गोलियां मारी जाती हैं। तो ये बड़ा ही दर्दनाक, अफसोसनाक और शिंदे और बीजेपी सरकार की सरासर नाकामी है ये। और इससे एक पैगाम मिलता है कि वहाँ पर कोई भी सुरक्षित नहीं है।
बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद विपक्ष शिंदे सरकार पर हमलावर है। शिवसेना उद्धव गुट के नेता संजय राउत ने सवाल उठाते हुए कहा कि वाई कैटेगरी की सिक्योरिटी के बावजूद बाबा सिद्दीकी की हत्या कर दी गई। राउत ने यह भी कहा कि ये सीएम एकनाथ शिंदे की असफलता है, अपराधियों में कानून का डर नहीं है। राउत ने गवर्नर से डिमांड की कि फडणवीस को गृह मंत्री पद से बर्खास्त किया जाए।
जो हत्या हुई है बाबा सिद्दीकी, जो महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री है, बहुत साल विधायक रहे, आज भी उनका बेटा विधायक है, शायद हमारे पार्टी में नहीं हो लेकिन हमारे साथी रहे, अच्छे आदमी थे, तो उनकी हत्या ऐसी तरह से होती है जिनको सिक्योरिटी है, वाई वाई स्टेटस की सिक्योरिटी है और उनकी हत्या होती है, उसका मतलब क्या है? हत्या का पीछे कारण कुछ भी हो लेकिन हत्या हो गई है तो आपका फेल्योर है, मुख्यमंत्री का फेल्योर है। आपने जिस तरह से अपने पुलिस दल का गुनेगारी गुनेगारीकरण किया है आपके स्वार्थ के लिए, कलेक्शन के लिए, हाँ, पुलिस का इस्तेमाल जिस तरह से होता है तो ये उसका नतीजा है कि कानून का डर नहीं रहा, पुलिस का डर नहीं रहा। दिन दहाड़े कभी भी पब्लिक प्लेस पर हत्याएं होती जा रही है, उसमें आप राजनीतिक कार्यकर्ता, राजनीतिक नेता, मंत्री, विधायक भी नहीं छूट रहे। अब तक, अब तक, अब तक मैं ये कहता रहा हूँ, हम ये कहते रहे हैं भाई कि गृह मंत्री देवेंद्र फडणवीस पूरी तरह से फेल्योर है, उनका, उनको इस्तीफा देना चाहिए, लेकिन बात आगे बढ़ चुकी है। अब इस्तीफा नहीं, राज्यपाल ने, गवर्नर ने हस्तक्षेप करके देवेंद्र फडणवीस को गृह मंत्री पद से हटाना चाहिए।
तो विपक्ष तो सवाल उठा रहा है, वहीं डिप्टी सीएम अजीत पवार ने कहा कि पुलिस की पाँच टीमें अलग-अलग राज्यों में लगाई गई हैं, दोषियों को जल्द से जल्द पकड़ा जाएगा।
दो लोगों को उनके हाथ में लगे हैं दो लोग और और भी कुछ लोग हैं, उनको ढूँढने के लिए, उनको लाने के लिए पाँच टीम पुलिस डिपार्टमेंट ने लगवाई है और अलग अलग स्टेट में उनको भेजा है। सीएम साहब भी इसके ऊपर ध्यान, उनका ध्यान दे रहे हैं, खुद होम मिनिस्टर भी दे रहे हैं और मेरा भी है, हमारे बाकी साथियों का भी है। और जल्द से जल्द पता चलेगा कि एग्जैक्ट ये सब करने का कारण क्या है, किसने ये सब सुपारी दी, किसने ये ये सब किया, इसके बारे में तुरंत तुरंत नहीं लेकिन एक दो दिन में ही पता चलेगा, ऐसा मुझे विश्वास है। और आज साढ़े आठ बजे बड़ा कब्रिस्तान मरीन लाइंस में जो है वहाँ उनको दफनाया जाएगा, सरकारी इतना ने दफनाया जाएगा राजकीय सम्मान से।
महाराष्ट्र से कांग्रेस के राज्यसभा सांसद इमरान प्रतापगढ़ी ने बाबा सिद्दीकी की हत्या को लेकर राज्य सरकार पर हमला बोला। इमरान प्रतापगढ़ी ने कहा कि राज्य में कानून व्यवस्था पूरी तरह फेल हो गई है। ऐसे में मुख्यमंत्री और गृह मंत्री को अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए।
जो घटना हुई बाबा सिद्दीकी को लेकर और उनका मर्डर कर दिया गया खुलेआम, वाई श्रेणी की सुरक्षा उनके पास थी, उसके बावजूद भी।
हाँ, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है महाराष्ट्र की कानून व्यवस्था पर। गृह मंत्री की जवाबदेही बनती है, सरकार की जवाबदेही बनती है। पूरी तरह से कोलैप्स हो गया है कानून व्यवस्था महाराष्ट्र में, चाहे पुणे का गैंग रेप हो, चाहे बदलापुर की घटना हो, या फिर आ, पिछले कुछ दिनों में थाने के अंदर गोलीबारी हो, फेसबुक लाइव पे हत्या हो, और अब बाबा सिद्दीकी की चैलेंज करके हत्या हो। महाराष्ट्र में कानून व्यवस्था पूरी तरह से कोलैप्स है और सीधे सीधे जवाबदेही भाजपा शासित राज्य में भाजपा के नेता देवेंद्र फडणवीस जी जो गृह मंत्री हैं उनकी है।
इस्तीफा मांगते हैं आप?
बिल्कुल खुद नैतिकता के साथ आगे बढ़ना चाहिए और उन्हें ये मुंबई की जनता से क्षमा मांगते हुए, महाराष्ट्र की जनता से माफी मांगते हुए कहना चाहिए कि हम आपको सुरक्षित रख पाने में नाकाम हैं, इसलिए हम अपने कदम वापस खींच रहे हैं, हम इस्तीफे की पेशकश करते हैं।
चुनाव होने वाले वहाँ तमाम एजेंसियाँ और तमाम सुरक्षा के दावे हैं और इस तरह की घटना एक वक्त था जब अंडरवर्ल्ड की वहाँ पर तूती बोलती थी, उसको ख़त्म किया गया। क्या वो दौर लौट रहा है क्या वहाँ पर?
नहीं, मुझे लगता है कि चुनावी समय में इतनी बड़ी घटना हो जाना और बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है कि सारी एजेंसियां अलर्ट मोड में हैं और जिसे सुरक्षा प्राप्त है, जिस व्यक्ति को, जिसे चैलेंज है, उसके बाद पुलिस सुरक्षा बढ़ाई गई है, तो कुल मिलाकर के जो पूरा घटनाक्रम है वो बहुत डराता है आम लोगों को।
महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स में बाबा सिद्दीकी एक बड़ा नाम थे। पाँच दशक तक महाराष्ट्र की राजनीति में एक्टिव रहे। कांग्रेस की सरकार के वक्त अहम रोल उन्होंने निभाया। पंद्रह साल तक बांद्रा पश्चिम सीट से तीन टर्म विधायक रहे। शुरुआती पॉलिटिक्स में दो बार कॉरपोरेटर इलेक्ट हुए। पॉलिटिक्स से लेकर बॉलीवुड तक उनका रसूख था। इफ्तार पार्टी में सितारों का मेला सजता था। सलमान खान के वो अच्छे दोस्त थे और दत्त परिवार से भी उनके घरेलू संबंध रहे। उनके मर्डर से बॉलीवुड जगत सदमे में है। सीएम एकनाथ शिंदे ने दोषियों को फास्ट ट्रैक कोर्ट के जरिए सजा दिलाने की बात कही है। मुंबई पुलिस हर एंगल से इन्वेस्टिगेशन कर रही है। बाबा सिद्दीकी का बॉलीवुड से गहरा नाता था। सलमान खान से उनकी दोस्ती जग जाहिर थी। हर मौके पर सलमान खान और बाबा सिद्दीकी की मुलाकात होती थी। 2013 की वो तस्वीर आज भी फेमस है जब बाबा सिद्दीकी ने अपनी इफ्तार पार्टी में दोनों खान यानी कि सलमान खान और शाहरुख खान की दूरियां मिटाई थी। दोनों को एक मंच पर गले मिलाया था। हर साल उनकी इफ्तार पार्टी में बॉलीवुड का मेला लगता था। एक से बढ़कर एक फिल्मी सितारे मंच पर नजर आते थे। सबसे स्पेशल उनका रिश्ता दत्त फैमिली से था। सुनील दत्त से लेकर संजय दत्त से उनकी करीबी दोस्ती थी। प्रिया दत्त बाबा सिद्दीकी को अपना भाई मानती थी।
बाबा सिद्दीकी का सियासी सफर एक छात्र नेता के तौर पर शुरू हुआ। म्युनिसिपल कॉर्पोरेटर के तौर पर वो दो बार इलेक्ट हुए। 1999 से 2014 तक बांद्रा पश्चिम सीट से वो विधायक रहे। 48 साल तक कांग्रेस में रहने के बाद फरवरी 2024 यानी कि इसी साल में वो अजीत पवार के साथ जुड़ गए थे। ncp उन्होंने ज्वाइन कर ली। 2004 से 2008 तक वो महाराष्ट्र सरकार में मंत्री भी रहे। बिहार में जन्मे बाबा सिद्दीकी ने महाराष्ट्र में अपना एक बड़ा नाम बनाया। सियासी कद के साथ साथ वो बड़े कारोबारी भी थे। मशहूर बिल्डर के तौर पर उन्होंने सबसे ज्यादा कामयाबी हासिल की। उनकी कंपनी इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में पॉपुलर रही। कई फिल्मों भी उनकी कंपनी ने इन्वेस्टमेंट किया। तो बाबा सिद्दीकी के बारे में ये तमाम वो डिटेल्स है जो आपको बता रहे हैं कि बाबा सिद्दीकी ने किस तरीके से एक बिल्डर के तौर पर और इसके साथ साथ उन्होंने एक पॉलिटिकल शख्सियत के रूप में अपना नाम बनाया। राजेश कुमार इस वक्त कोर्ट से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राजेश, क्या इस वक्त कोर्ट से अपडेट है? रिमांड को लेकर क्या अभी कुछ अपडेट सामने आया है?
देखिए, पुलिस ने 14 दिन की कस्टडी मांगी है। पुलिस ने बताया है कि क्राइम ब्रांच के एंटी एक्सटॉर्शन सेल इस मामले की जांच कर रही है और हमें आरोपियों से पूछताछ करके जानना है कि उनके निशाने पर कहीं कोई और तो नहीं है। क्या सिर्फ बाबा सिद्दीकी के लिए वो इस शहर में आए थे या फिर कोई और भी उनके निशाने पर था। साथ ही ये भी जानने की कोशिश करेगी पुलिस। पुलिस ने अदालत में बताया है कि मोटिव अभी तक साफ नहीं हो पाया है और पुलिस ने यह भी कहा कि कई ऐसी बातें हैं जो ओपन कोर्ट में नहीं बताई जा सकती और पुलिस ने केस डायरी जो है वो मैजिस्ट्रेट को दिया, मैजिस्ट्रेट केस डायरी देख रहे हैं। वही आरोपी की उम्र को लेके, कश्यप की उम्र को लेकर भी लगातार जो, जो बचाव पक्ष के वकील है वो कह रहे हैं कि वो माइनर है। हालांकि पुलिस ने बाद में उसका आधार कार्ड कोर्ट में पेश किया है जिसे मजिस्ट्रेट ने देखा है और, और फिलहाल कोर्ट में इस बात की जिरह चल रही है कि कितने दिन की कस्टडी इन आरोपियों को दी जाए। पुलिस ने चौदह दिन की कस्टडी मांगी है। गौनिका।
तो बिल्कुल राजेश बता रहे थे कि किस तरीके से चौदह दिन की कस्टडी मांगी गई है, लेकिन फिलहाल अभी कोर्ट क्या ऑर्डर देता है इसका इंतजार है कि कोर्ट कितने दिन के रिमांड में इन आरोपियों को भेजता है। अभी जिस तरीके से लॉरेंस बिश्नोई ने तो की तरफ से तो जिम्मेदारी इस पूरे मामले में ली जा रही है, हालांकि उसकी पुष्टि होनी है, लेकिन इसके साथ साथ क्या कुछ मोटिव सामने आ पाया है कि अगर लॉरेंस बिश्नोई गैंग नहीं तो कोई और, क्योंकि ये जो दोनों आरोपी जो यूपी के बहराइच के हैं इनका तो क्रिमिनल रिकॉर्ड तक नहीं है कोई।
देखिए बिल्कुल इनका क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं निकला है, लेकिन इनमें से जो एक आरोपी है वो जेल में रहा और जेल में रहने के दौरान पंजाब की जेल के अंदर उसकी मुलाकात हुई लॉरेंस बिश्नोई के जो बाकी के सरगना हैं, जो शूटर्स हैं, उनसे मुलाकात हुई। असल में लॉरेंस बिश्नोई गैंग जो है वो जेल से इस तरीके से ऑपरेट करता है, जब पंजाब और राजस्थान की जेल के अंदर लॉरेंस बिश्नोई था तो तमाम धमकी भरे वीडियो कॉल तक निकलकर सामने आए हैं कि कभी किसी दुबई के बिजनेसमैन को जेल से बैठकर कॉल की गई, वीडियो कॉल की गई, उसे धमकाया गया, यकीन दिलाया गया कि ये लॉरेंस बिश्नोई ही है। लेकिन अब जब से फिलहाल वो गुजरात की जेल के अंदर मौजूद है, वहां पर उसे हाई रिस्क सेल के अंदर रखा गया है। लेकिन ये इसी तरीके से पूरा का पूरा गैंग काम करता है कि कम उम्र के लड़कों को हायर किया जाए, खास तौर पे वो लड़के, ये जो दो शूटर्स फिलहाल पकड़े गए हैं जो अभी कोर्ट के अंदर मौजूद हैं, इनका भी शुरुआती पूछताछ में यह कहना था कि ये बड़ा नाम कमाना चाहते थे क्राइम की दुनिया में, अंडरवर्ल्ड की दुनिया में बड़ा नाम कमाना चाहते थे, ऐसा शुरुआती पूछताछ में इन्होंने बताया है। और इन्हीं जो ऐसे क्रिमिनल से इंस्पायर्ड जो कम उम्र के लड़के होते हैं उनको हायर किया जाता है, खास तौर पे उनकी मुलाकात जेल के अंदर होती है, उनको हायर किया जाता है, उन्हें मदद की जाती है, उन्हें एक कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है कि अगर आप किसी को मार देंगे तो आपको इतना पैसा दिया जाएगा। नाबालिग लड़कों को खास तौर पर ऐसे शूट आउट के अंदर शामिल किया जाता है ताकि वारदात को भी अंजाम दे दिया जाए और जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड में मामला चले, बहुत ज्यादा लंबी सजा भी ना हो।
जी। बिल्कुल, अभी यही देखना है कि सिर्फ नाम कमाने के लिए किया गया, पैसा कमाने के लिए किया गया या मोटिव इसके पीछे कुछ और है।
तो फिलहाल पुलिस का भी यही।